अस्सलाम वालेकुम students, hopefully you are doing well. Welcome to my YouTube channel. आज हम लेक्चर नंबर वन MGT510 का lecture number lesson number one जो है वो पढ़ेंगे। ओवरव्यू है, फर्स्ट टॉपिक है हमारे पास overview of quality management. So इसमें क्या है, हमने जस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वही डिस्कस करनी हैं, वेरी शॉर्ट लेक्चर्स होंगे इसके। सेकेंडली अगर आप, आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि leadership and management के तमाम लेक्चर्स आपको इसी चैनल से मिल जाएं। सो let's start. सबसे पहले नंबर पे ओवरव्यू है कि quality management होती क्या है और इसका मैनेजेरियल इरा कहाँ से स्टार्ट हुआ। सो कहते हैं कि सबसे पहले नंबर पे जो बेसिकली हमने इस प्रोडक्ट ये जो हमारा सब्जेक्ट है उसमें हमने क्या देखना है कि क्वालिटी की जो management है वो क्या चीज़ है। यहाँ से आपने कुछ नहीं करना, यहाँ से स्टार्ट करेंगे what is organization. कोई भी organization होती है उसमें दो या दो से ज़्यादा लोग मिलते हैं, कोई एक कॉमन गोल होता है उस organization का, then उसको अचीव करने की कोशिश करते हैं, इसको डिफ़ाइन करेंगे। और इसमें हमारे पास कुछ एग्जांपल्स दी हुई हैं, ठीक है, आ, इसको देख लें कि हमारे इर्द गिर्द जो है बेशुमार organization होती हैं। organization कोई भी ऐसी जगह, कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोग मिलें और कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करें सोसाइटी को। ये कॉलेज हो सकता है, हॉस्पिटल हो सकता है, फैक्ट्रीज हो सकती हैं, फार्म्स हो सकते हैं, गवर्नमेंट के ऑफिस हो सकते हैं, मस्जिद भी इवन की हो सकती है, जहाँ पे हमारा लोग जो हैं वो जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं और अपनी कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। Then इसके यूनिट क्या हैं जी organization के? यूनिट इसका है people, purpose, process and POLCA. POLCA से क्या मुराद है यहाँ पे? POLCA जो है ये तीन से चार वर्ड्स को मिला के इन्होंने POLCA का लफ्ज़ जो है जनरेट किया है। बेसिकली किसी organization में लोग काम करते हैं, उसकी organization का कोई ना कोई पर्पज़ होता है, then एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में से गुजरने के बाद organization सर्विसेज प्रोवाइड करती है, यानी इनपुट की कोई आउटपुट देती है। POLCA क्या है जनाब हमारे पास, कहते हैं organization जो है वहाँ पे उनका कोई ना कोई पर्पज़ होता है, ठीक है, यही बात इसमें की है ये सारे पैसेज में। आ, इसमें कहते हैं कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ है POLCA जो है उसकी management के पिलर्स हैं बेसिकली। इसमें अब हम जो है इससे पहले जो MGT 623 का पेज था कोर्स, उसमें भी हम पढ़ चुके हैं। 502 वाला कोर्स जो था उसमें भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि मैनेजर्स जो है वो मैनेजेरियल काम जो है उनका क्या प्रोसेस होता है, उसमें प्लानिंग होती है, ऑर्गेनाइजिंग होती है, लीडिंग करते हैं, कंट्रोल करते हैं। यहाँ पे POLCA P for planning, O for organizing, L for leading and C for controlling of these events. ये सारे प्रोसीजर को कंट्रोल करना, ये सारी चीज़ें। एंड ए फॉर assurance कि मैनेजर जो है वो इस चीज़ को अश्योर करे, इस चीज़ की यकीन दहानी कराए कि quality is good और not good. What is next आता है quality assurance. Quality assurance में ये है कि जो भी एक्टिविटी हमने प्लान करनी है। Let's suppose एक क्लॉथिंग ब्रांड है, उसने जो अपना ब्रांड बनाया है, उसने जो स्टफ़ बना के मार्केट में पेश करना है वो परफेक्ट होना चाहिए, उसमें क्वालिटी होनी चाहिए और कस्टमर से सेटिस्फाइड होना चाहिए। ना सिर्फ सेटिस्फाइड होना चाहिए बल्कि उसको खुशी मिलनी चाहिए, सेटिस्फेक्शन से एक लेवल आप ऊपर जो है वो उसको डिलाइट मिलना चाहिए, ठीक है। जैसे उसने कहा कि इजिप्शियन जो हैं, इनका जो पेंटिंग सारी पेंटिंग रहा था, उसमें उन्होंने जो है वो स्टोन से पिरामिड बनाया था, तो इतना परफेक्ट था उस टाइम पे भी कि उसमें आज के दौर में भी आप एक नाइफ ब्लेड जो है वो नहीं घुसा सकते उसके ब्लॉक्स में, इतना परफेक्ट था। तो इतना वेल डेवलप होना चाहिए। quality assurance का मतलब ये है कि एग्जैक्टली वही चीज़ होनी चाहिए जो कस्टमर की डिमांड है, उसकी सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए। सो, और फर्दर यही इसी में इसमें यही बात हुई है, ठीक है। quality assurance में वो ये इस डायग्राम से देखें कि देखें पहले क्या होती है, क्वालिटी होती है जब किसी चीज़ की, तो पहले रिजेक्शन होती है, ठीक है। बार बार रिजेक्शन करने के बजाय परफेक्ट हमारे पास वही आउटपुट आनी चाहिए जो हमें रिक्वायर्ड है, दैट्स कॉल्ड quality assurance. इस चीज़ की यकीन दहानी हमने करवानी है, ठीक है। और यहाँ पे देखें एक चीज़ यहाँ पे थी कि ये नहीं है कि हम कस्टमर को डिफेक्टेड पीस जो है अगर हमारी उसमें कंपनी हमारी बना रही है तो हम उसको डिलीवर कर दें, ये भी नहीं है। quality assurance का मतलब ये है कि हमने बनाना ही नहीं है। बेसिकली यहाँ पे यही बात हुई है कि ना सिर्फ वो डिलीवर करें कस्टमर को बल्कि वो बनाएं ही ना, क्योंकि अगर वो मार्केट में एक डिफेक्टेड पीस बन रहा है हमारी कंपनी में या ऑर्गेनाइजेशन में, तो इसका मतलब कि कंपनी उसकी कॉस्ट भी पे करेगी। तो इस तरह से होता है जी हमारे पास quality assurance के हवाले से। और ये था जी हमारा फर्स्ट लेक्चर। और इसके अलावा क्वालिटी अप्रोच जो थी वो उन्होंने बताई हुई है जी नाइनटीन एटीन से नाइन नाइन्टी नाइन नाइनटीन नाइन्टी में। और ये जो था ना कंसेप्ट, इसमें तीन तरह के लोग जो थे बेसिकली, किसने प्रोडक्ट बनाई, कौन इसको देख रहा है और what happen, कुछ लोग पूछेंगे क्या हुआ है, ठीक है, ये चीज़ें हैं। उसके बाद why focus on quality, quality के ऊपर हम फोकस क्यों करते हैं जनाब, यहाँ पे हमने एक एग्जांपल करनी है, यहाँ पे रेस्टोरेंट की आ रही है। हम्म। अच्छा जी, यहाँ पे देखें कि क्वालिटी पे हमारा फोकस इसलिए होता है कि क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, कोई रेस्टोरेंट भी एक ऑर्गेनाइजेशन ही है, हॉस्पिटल है तो वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, स्कूल कॉलेज है तो वो भी ऑर्गेनाइजेशन है। वहाँ पे हमारी डेली लाइफ में हम शॉपिंग करते हैं या हम आ, कोई भी चीज़ परचेज़ करते हैं, ऑटोमोबाइल, टेलीविज़न, पर्सनल कंप्यूटर, कुछ भी, तो वहाँ पे हमारे पास क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। क्वालिटी पे फोकस इसलिए करते हैं क्योंकि क्वालिटी अच्छी होगी तो कस्टमर सेटिस्फाइड होगा, और अगर कस्टमर सेटिस्फाइड होगा तो then next जो है वो प्रोडक्ट बाय भी करेगा, वो फर्दर इसको आ, हमारी एडवर्टाइजमेंट भी करेगा। तो कहते हैं कि अगर एक आ, कोई भी बंदा अगर किसी रेस्टोरेंट में जाता है तो वहाँ पे उसका क्या क्राइटेरिया होगा quality assurance का, कि उसको मतलब कस्टमर सेटिस्फेक्शन किस तरह से होगी। पहले तो उसको वो देखेगा कि सर्विसेज कैसी हैं, रिस्पॉन्स टाइम कितना था, कितने टाइम में फूड तैयार होके आ गया, ठीक है, जितना टाइम उन्होंने कहा उतना ही था या इससे ज़्यादा था, इन्वायरमेंट कैसा था वहाँ का, कोई स्मेल तो नहीं थी आ रही, सराउंडिंग्स कैसी थी, गुड लुकिंग थी, एस्थेटिक थी, ब्यूटीफुल किया हुआ था उसको प्लेस को कि नहीं, प्राइस कितनी थी, मतलब वो अफोर्डेबल था, उसकी रेंज में भी था या नहीं, देन सिलेक्शन वो किस तरह की चीज़ें सेलेक्ट करेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है कस्टमर की, इस वजह से हम लोग क्वालिटी पे फोकस करते हैं। देन हमारे पास आता है how total quality different. Quality क्या है और टोटल क्वालिटी क्या है। टोटल क्वालिटी में हमारे पास आ जाता है कस्टमर का फोकस, ठीक है, इसमें एक्सटर्नल इंटरनल दोनों ही आ जाती है। ऑब्सेशन क्वालिटी के साथ, लाइक कुछ ब्रांड्स ऐसे हैं कि वो इतनी अच्छी प्रोडक्ट बना देते हैं कि वो अगर उन्होंने कहा है कि दो साल चलेगी तो वो दो साल के बजाय दस साल भी चल जाती है, तो वो quality assurance अच्छी हो गई, उसकी ड्यूरेशन अच्छी हो गई। तो साइंटिफिक अप्रोच, प्रॉब्लम सॉल्विंग होनी चाहिए, डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, लॉन्ग टर्म होनी चाहिए, टीम वर्क होना चाहिए, इन्वॉल्वमेंट, एम्पावरमेंट, ये सारी चीज़ें जो है ना मिला के हमारे पास टोटल क्वालिटी बनती है। Basically total means equal to everyone, equal to all people इसमें आएंगे। और उसके बाद हिस्टोरिकली डेवलपमेंट है टोटल क्वालिटी की, उसमें कहता है कि टोटल क्वालिटी की रूट्स जो हैं ये टाइम टू टाइम इसमें चेंजिंग्स भी आई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो था नाइनटीन ट्वेंटीज़ में फ्रेडरिक टेलर जो था, इसको फादर ऑफ साइंटिफिक management भी कहा जाता है और ये एमसीक्यूज़ में पूछा जा सकता है, ठीक है, who is the father of, तो इसको अंडरलाइन कर लें। देन कहता है कि फंडामेंटल जो अप्रोच है ना इसकी वो ये है कि सेपरेशन और एक्सक्यूशन है, ठीक है। फंडामेंटल अप्रोच साइंटिफिक management की वो ये थी। पहले ये सोचा जाता था कि कोई भी जो स्किल्ड बंदा है, हाईली स्किल्ड बंदा जो है वही उस प्रोडक्ट को बनाएगा, वही उसका क्राफ्टमैन है। लेकिन अब जो है न्यू इरा में सीईओ भी क्राफ्टमैन हो सकता है, प्रोडक्शन वर्कर भी हो सकता है, क्वालिटी कंट्रोलर भी जो है वो भी क्राफ्टमैन हो सकता है, तो कोई भी हो सकता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है उसने बहुत सारी चीज़ें हमारा <coughs> पॉइंट ऑफ व्यू भी जो है वो भी चेंज कर दिया है। फर्दर ये कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग ग्रो कैसे होगी, क्वालिटी की इंक्रीज़ कैसे करेंगे, डिफ़िकल्ट इश्यूज़ जो हैं उनको कैसे सॉल्व करना है, इंजीनियरिंग क्वालिटी जो है वो बेटर होनी चाहिए, ये चीज़ें हैं, इनमें से कुछ भी याद करने वाला नहीं है। So thank you so much for watching for this first first lecture of MGT five zero five ten. So do subscribe my YouTube channel, like the video, press the bell icon for further lectures. Allah Hafiz.